अक्टूबर उनिस्ट चानवे की बात है जोदपूर के आसपास फिल्म हम साथ साथ हैं कि शूटिंग हो रही थी आरोप है कि एक्टर सल्मान खान, सेफ अली खान, तब्बू, सोनाली बेंदरे, नीलम और अन्य ने घोड़ा, फाम हाउस, भवाद और कांकणी गाउं में काले हिरन का शिकार किया शिकार मामले में सल्मान मुख्य आरोपी थे, उन्हें 20 साल जोदपूर कोट के चकरभी काटने पड़े, आखिर में 5 साल की जेल की ससा हुई, फिल्हाल वजमानत पर है सल्मान को छोड़ कर बाकी आरोपी बरी हो गए और जोदपूर के कांकणी में, जहां सल्मान खान पर चिंकारा के शिकार का आरोप लगा, वही साथ बिगहा में हीरन स्मारक और रेस्क्यू सेंटर जल्द शुरू होगा बालिवोड एक्टर सल्मान खान ने जिस काल हिरन का शिकार किया, उसी चिंकारा की याद में जोदपूर में भव स्मारक बनने जा रहा है काल हिरन का स्टैचू बन कर तयार हो चुका है, यह यहां के कांकणी गाउं में बनाया जा रहा है जल्द ही हिरन का स्टैचू का अंकणी में स्थापित कर दिया जाएगा अब उसी घटना और चिंकारा की स्मृती में ये कदम उठाया गया है मकसद है कि लोगों में वन्य जीवों और पल्यावरण के प्रतीज जाग रुपता है चिंकारा का स्टैचू भारी भरकम है लोहे और सिमिन से बना है और वजन है करीब 800 खिलो जोदपुर के सिमाची गेट ने वासी मूर्तिकार शंकर ने इसे महस 15 दिन में तयार कर दिया उन्होंने ये हूबहू आकरती कैसे तयार की शंकर बताते हैं कि मैंने चिंकारा की हर एंगल से फोटो जोटाई फोटो देखकर आंगन पर चौक से स्कैच बनाया और फिर लोहे के सरीयों को जोड़कर हिरन का पिंजर तयार किया पिंजर को प्लास्टिक कट्टों से बांदा और फिर उसके चारों और धाचे में सिमिंट फर दिया सिमिंट सूखने पर पानी की तराई की गई, हिरन की शेप देकर सिमिंट को पकाया और फिर फिनिशिंग का काम हुआ एक बार सिमिंट से हिरन की हुब हुआ आकरती बनने के बाद उस पर कलर पेंट किया गया मूर्ती पर सिमिंट या लोहे से बनाने की बजाए असली हिरन के लगाये गए जंगल में म्रत हिरन के अवशेष से सिंग लाकर स्टैचु को लगाये गए है कांकनी में शिकार के बाद हिरन को जहां दफनाय गया वहीं साथ बिगाई इलाके में विशाल स्मारत बनाया जा रहा है संत महात्मा की जैसी चिंकारा की समाधी भी होगी वनीजीव आखासकर हिरनों के लिए एक रेस्क्यो सेंटर बनाया जाएगा जहां बीमार हिर्णों का इलाज और उनकी देख भाल की जाएगी कांकणी निवासी वनिजीव प्रेमी प्रेम सारण और बुधाराम की अनुसार मूर्ती तैयार है एक दिन और लगेगा फिनिशिंग में मारे गए हिर्णों के सम्मान में समारक भी लगभग तैयार है यह समारक स्टल कांकणी में है और यहीं पर चिंकारा को दफन भी किया गया था अब यहीं समारक बनाकर इसे प्लाटफॉर्म पर चिंकारा का स्टैचू लगाएंगे हिरन शिकार मामले में विश्णों समाज ने लब लड़ाई लड़ी समाज ने ही समारक के लिए जमीन दी समारक का रूप देने के लिए समाज के दूसर लोग भी जुटे कांकणी युवा नाम से एक ग्रूप बनाया गया और कांकणी समारक विश्णों समाज की परंपराओं की याद हमेशा दिलाता रहेगा दोसतो सीवीशी नियूज आपके सहयोक से लगातार बढ़ता जा रहा है सुगतन्त्र पत्रकालिता का सहयो करने के लिए आपका धन्यवाद सबसे पहले तो जिन लोगों ने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें जिसका कोई शुल्क नहीं लगता और बड़ा आसान है बस नीचे दिख रहे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाना है और पास में दिख रहे बैल आइकन को भी दबाना है और वो भी पूरी बेबा की किसार पत्रकारिता के इस मुश्किल दौर में आपकी आवाज जिमेदारों तक पहुँचाना ही हमारा लक्ष है और ये आपके सहियोग के बिना संभव नहीं है हमारा सहियोग करें स्वतंत्र पत्रकारिता में अपना योगदान दे और जॉइन बटन पर जाकर सदिसिता ले चाहिए सबसे जोटी सहायता के रूप में ही क्यों न हो जनता की वेबाग आवाज बने रहें उसके लिए सहियोग आपको ही करना है सबस्क्राइब करिए और जॉइन बटन पर क्लिक कर सदिसिता करें कीजिए